Topics in differentiation, exercise set 3.1 के questions, तो कि implicit differentiation की बारे में, सबसे पहले तो आपको यह पता होगा कि हम जो function लिखते है y z f of x, इसमे y independent है, dependent है और x है वो independent है, तो अगर आपके पास function, equation जो है, expression जो है, इस form में लिखा गया हो, ठीक है, कि y और x mixed हो, और y explicitly ना लिखा गया हो, as a function of x, ठीक है, तो इस तरह के function को हम कहते है, implicit function, और इस तरह के function को जिसमें y अलग हो, or as a function of x लिखा और separately, तो हम इसको कहते है, explicit, तो हमने implicitly differentiate करें, इस तरह के functions को, तो part a में कहते हैं कि आप implicitly differentiate करें, with respect to x, उसके बाद part b में कहते हैं कि उसको explicit form में लिखें, और फिर इसको differentiate करें, और फिर देखें, पार्ट c में कि यह दोनों का answer same हैं या different हाता है, तो question 1 में आपको यह दिया हुए, x plus x1 minus 2, x to the power 3 is equals to 2, implicitly differentiating means कि आप दोनों side पे differentiate करें, with respect to x, ठीक है, अब x को differentiate करेंगे, with respect to x, तरह का answer 1 आता है, ठीक है, अब x और फिर y है, it's a product, इसकी पर product rule लगेगा, x first one as it is, second का में derivative लें with respect to x, अब second one as it is, और first का derivative वो क्या है, 1 हमें लेने है, और फिर minus 2 x to the power 3 है, उसका derivative लेंगे, 3 power referent पे आ जाएगा, और power में से 1 minus लेंगा, that is equals to zero, अब इसको simplify कर दे, यह जट जाएगा, यह y बन जाएगा, यह this, अब इसमें से dy by dx और हम को इदर रहने दे, बाकी साब को दूसरी सेट पर ले जाए, और उन्हों सेट पर एक से divide कर दे, you get dy by dx, तो हमने differentiate कर दिया implicitly, और हमने dy by dx निकाल लिया, अब यही चीज हमने करनी है, explicitly के लिए, that means कि इसमें जामने y को subject दाना है, y को अकेला करना है, बाकी साब को दूसरी सेट के लेके जाना है, तो बाकी सारे टाम्स को दूसरी सेट के लेके लिए, यह पर x, y है, और यहां से, x कैसे गता होगा, जब दोनों सेट में, x से divide कर देंगे, x है divide किया, तो यह 2 by x, यह cube है, जब इसको x से divide करेंगे, यह x एक के साथ कट जाएगा, ठीक है, जब एक के साथ कट जाएगा, तो आपके पास क्या रहे जाएगा, square, और x divide by x के आदे ताब को 1, तो यह 1 हो गया, तो यह जब आपने x दोनों सेट, इसको x से divide के दोनों सेट में, अब इसको differentiate करें में with respect to x, तो हमने पहले वीडियो में बात की थी कि अगर आपके पास denominator में x आजाए, तो आपने उसकी जो भी पावर होती है, उसको आपने minus, वो लिख देना है, और उसकी पावर में उसको एक x add कर देना है, तो 1 प्लिस अजिए 2, तो यह कोई चीज कीजिए, इसको हम लिख सकते हैं, minus 1, तो पावर फ्रंट पे आजाएगी, 2 के सब multiply with minus 2, और पावर में से 1 minus कर देंगे, तो x power minus 2, ठीकिए, और इसका टलिवेटर भी और 1 का टलिवेटर भी 0, तो हम लिख देना है, अब इसको हम लिख सकते है, minus 2 by x square, और 4x, अब इसमें और उसमें क लिख ले देंगे, हमारे पास d y by dx, यह लिखा हुआ है, ठीकिए, और यहां से जो आया हुआ था, implicit से, इसको अगर हम x को डिवाइड कर दें, दोनों के उपर, 6x square by x हो गया, minus 1 by x, और y by x, सब को हमने क्या कर दिया, उसको LCM तो यहाल, इसका LCM open कर देंगे, ठीकिए, तो minus 1 over x बाहर निकाल देता हूँ, और y कीजिएगा कि हमें explicit failure निकाली गए y की, जो कही है, अगर ही मैं यहां पर substitute कर दो, इसको simplify कर दो, यह बन जाएगा, minus 2 over x square, यह minus, और यह plus, becomes minus, 1 over x, x square के साथ कट जाएगा, तो minus 2x राइज जाएगा, और minus minus plus 1 over x, अब एक है, minus 1 over x, और cancel out हो जाते हैं, यह plus 6 है, यह minus 2x है, plus 6x minus 2, it gives us 4x, और यह जाएज जाते हैं, तो आप देखें, कि यह दोनों क्या है, same ही है, तो ultimately, चाहिए आप explicitly लिएगा, implicitly लिएगा, derivation, derivative, same हाएगा, इसी तरह, कुछ में तोड़ा सा different होगा, points के लिहाज से, plus minus का, वो भी आ गया जा जाएगा, question 2 में, implicitly दोनों साट पर differentiate किया, derivative लिए with respect to x, हमने पहले भी बात की थी, कि अगर आपके पास यह वाली चीज होगा, हम इसको straight away लिख देते हैं, यह, और inside जो भी इसका function, इसका derivative साथ, multiply कर देते हैं, तो इसका 1 आता है, उसी यह लिखते हैं यह, इसका as it is इस तरह लिखते हैं, अब अगर यह square root y है, तो इसका derivative यह, और inside का derivative यह आ गया, sine का derivative is cos, और इसका 0, dy पर dx के यहां रहने दिया है, बाकी ठाप को दूसरे साथ पर लेगे, so this is our derivative implicitly, अब explicitly हमने y की पे रही निकाल लिए, बहुंसाट पर square लिया, तो यह function बन लिया, इ आपर में से एक मैनिस कर दिया, और inside का derivative, which is cause, तो अब यह चीज़ हमने आ लोड़ी पता है, किस की एकुल होती है, square root y के, उसकी जगा हमने उसकी value पूट कर दी, पहने कि दोनों सेम ही है, जो part seem होने पुछा है, दोनों सेम भी है,